नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। वैलेंटाइन वीक चल रहा है और लोग अपनी मोहब्बत से अपने प्यार का इजहार कर रहे हैं। बॉलीवुड की भी चर्चित प्रेम कहानियां हैं जिनका जिक्र अक्सर होता रहता है। इनमें से एक कहानी है महानायक अमिताभ बच्चन और सदाबहार अभिनेत्री रेखा की। आज भी किसी अवार्ड समारोह या बी टाउन की पार्टी में रेखा और अमिताभ बच्चन मौजूद होते हैं तो मोहब्बत का फलसफा लोगों की ज़ुबान पर आ ही जाता है। हालांकि दोनों अब अपनी अपनी ज़िंदगानियां में आगे बढ़ चुके हैं और दोनों के अफेयर के चर्चे सत्तर के दशक में फिल्म दो अनजाने के सेट पर हुई थी। अमिताभ बच्चन साहब तब तक एक स्टार बन चुके थे और जया भादुड़ी से उनकी शादी को तीन साल बीत चुके थे। इसी के बाद रेखा और अमिताभ बच्चन साहब के अफेयर की खबरों ने जोर पकड़ना शुरू कर दिया था। पूरी फिल्म इंडस्ट्री में इस कहानी की चर्चा थी और वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर आते आते तो दोनों के रिश्ते की चर्चा आम हो चुकी थी। कई मैगजीन में दोनों की अफेयर की खबरों ने सुर्खियां बटोरी थी। कहा जाता है कि दोनों दुनिया से छुपकर एक दूसरे से मिलते थे। हालांकि अमिताभ बच्चन साहब ने कभी रेखा के साथ किसी भी तरह के रिश्ते की बात को स्वीकार नहीं किया था। दोनों के अफेयर की चर्चाएं जया बच्चन तक भी पहुंची। उन्होंने एक दिन फ़ोन करके डिनर पर बुलाया। अमिताभ बच्चन साहब उस समय फिल्म सिलसिले में शहर से बाहर गए थे और घबराई हुई रेखा जया से मिलने चली गई। डिनर के दौरान जया बच्चन ने रेखा को कुछ भी नहीं कहा, पूरा घर भी दिखाया। हालांकि जब रेखा लौटने लगी तो जया ने सिर्फ इतना ही कहा, कुछ भी हो जाएगा मैं अमित को नहीं छोड़ूंगी, इस तरह से कहा। तो दोस्तों आप लोगों को ये किस्सा जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज है वेलेंटाइन डे, तो आप सभी को हैप्पी वेलेंटाइन डे। तो और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।